Welcome back guys. आज के लेसन में हम डिस्कस करेंगे Idealism के बारे में। तो Idealism को हिंदी में कहते हैं आदर्शवाद। ये जो फिलॉसफी है ये स्पिरिचुअलिटी पे बेस्ड है, यानी कि जो लोग Idealism को फॉलो करते हैं, जो आदर्शवादी लोग हैं, वो इस बात को मानते हैं कि जो यूनिवर्स है इसको गॉड ने क्रिएट किया है और गॉड ही अल्टीमेट रियलिटी है, यानी कि गॉड ही परम सत्य है। इस फिलॉसफी में बेसिकली आध्यात्मिक दुनिया को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है। तो चलिए इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। Idealism ओल्डेस्ट सिस्टम है फिलॉसफी का। इसका ओरिजिन हुआ था ग्रीस में एंड इसके प्रोफाउंडर हैं प्लेटो। नेक्स्ट है Idealism के एक्सपोनेंट्स। तो these are important exponents of Idealism. इनके नेम्स आपको ध्यान में रखने हैं क्योंकि CTET में कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि इनमें से कौन सा फॉलोअर है Idealism का, एंड चार ऑप्शंस होते हैं आपके पास, आपको बताना होता है इनमें से सही आंसर कौन सा है। तो इसके लिए आपको इनके नेम्स पता होने चाहिए। Socrates, Mahatma Gandhi, Swami Vivekananda, Froebel, Hegel, Kant, तो ये सभी इंपॉर्टेंट एक्सपोनेंट्स हैं Idealism के। नेक्स्ट है Fundamental principles of Idealism. तो फर्स्ट प्रिंसिपल है this universe is created by God. तो प्लेटो का मानना है कि इस यूनिवर्स को गॉड ने बनाया है आइडियाज़ की हेल्प से। हमारे माइंड में जो भी आइडियाज़ होते हैं उन्हीं से मिलके ये यूनिवर्स बना है। सेकंड है spiritual world is superior to material world. तो प्लेटो कहते हैं ये जो मटेरियल वर्ल्ड है ये टेम्प्रेरी है, आज कुछ है कल कुछ और होगा, तो ये चेंजेबल है, ये ट्रुथ नहीं है। और वो कहते हैं जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है वो आइडियाज़ की हेल्प से बना है और आइडियाज़ क्या होते हैं, एटर्नल होते हैं, वो कभी चेंज नहीं होते। तो इसलिए वो स्पिरिचुअल वर्ल्ड को कहते हैं superior than material world. Even जो मटेरियल वर्ल्ड है वो भी आइडियाज़ की हेल्प से मिलके बना है। नेक्स्ट है man is best creation of the world. तो जैसे बाकी क्रिएचर्स के पास फिजिकल पावर है वैसे ही मैन के पास भी फिजिकल पावर है, लेकिन मैन के पास स्पिरिचुअल पावर भी है उस फिजिकल पावर के अलावा। तो आइडियलिस्ट कहते हैं ये जो स्पिरिचुअल पावर है इसी की हेल्प से इंसान का डेवलपमेंट होता है, सिविलाइजेशन होता है और उसका कल्चर डेवलपमेंट होता है और वही इंसान को हैप्पी बनाता है। नेक्स्ट है ultimate aim of human life is self realization. तो आइडियलिस्ट कहते हैं जो ह्यूमन बॉडी है उसके अंदर जो सोल है वो इटर्नल है, उसमें पावर है, वो नॉलेज का स्टोर है, लेकिन हम ह्यूमंस उसको इग्नोर कर देते हैं और पावरलेस फील करते हैं। लेकिन जब इंसान को सेल्फ रियलाइजेशन होगा कि उसके अंदर ही सारी पावर्स हैं, उसके अंदर ही सारी नॉलेज है, तो उसके सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे और यही अल्टीमेट एम है ह्यूमन लाइफ का।
Another principle is truth, goodness, beauty is essential for self realization. तो अकॉर्डिंग टू Idealism ये तीन इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ हैं। फर्स्ट है ट्रुथ, सेकंड इज गुडनेस यानी कि ट्रुथ इन एक्शन या फिर हमारी जो वैल्यूज़ हैं, एंड थर्ड इज ब्यूटी। यहाँ पे ब्यूटी का मतलब कोई फेशियल या फिजिकल ब्यूटी नहीं है, यहाँ पे ब्यूटी का मतलब है कॉन्शियसनेस ऑफ मैन, यानी कि जो इंसान कॉन्शियस होगा, जिसने ट्रुथ एक्सपीरियंस किया हुआ होगा, वही सेल्फ रियलाइजेशन कर सकता है। नेक्स्ट है Idealism के अकॉर्डिंग एजुकेशन के एम्स कैसे होने चाहिए। तो एजुकेशन का अल्टीमेट एम होना चाहिए कि इंसान गॉड को जाने और सोल को पहचाने। इसके लिए इंसान को चार स्टेजेस क्रॉस करनी पड़ेंगी। फर्स्ट स्टेज है develop natural self. Natural self कैसे डेवलप होगा? जब हमारा फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट होगा। सेकंड है डेवलप सोशल सेल्फ। तो सोशल सेल्फ डेवलप होगा हमारा कल्चरल डेवलपमेंट से, मॉरल डेवलपमेंट से एंड करेक्टर डेवलपमेंट से। थर्ड है इंटेलेक्चुअल सेल्फ। तो इंटेलेक्चुअल सेल्फ हमारा रीजनिंग पावर से डेवलप होगा। एंड फोर्थ है स्पिरिचुअल डेवलपमेंट। नेक्स्ट एम है एजुकेशन का कल्चरल डेवलपमेंट। तो जो हमारे लिविंग मैनर्स हैं, जो हमारी ईटिंग हैबिट्स हैं, जो हमारा कस्टम है, लैंग्वेज है, लिटरेचर, आर्ट, म्यूज़िक, वैल्यूज़, तो ये सब क्या है? हमारा कल्चर है। एंड हमारा कल्चर ही हमें नेचुरल सेल्फ से किस में लेके जाता है? सोशल सेल्फ में। एंड सोशल सेल्फ से किस में लेके जाता है? स्पिरिचुअल सेल्फ में। एंड स्पिरिचुअल सेल्फ ही एम होना चाहिए एजुकेशन का। नेक्स्ट है conservation, promotion and transmission of cultural heritage. तो ह्यूमन कल्चर को कंजर्व करना, उसको प्रमोट करना एंड उसको ट्रांसफ़र करना एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, यही एम होना चाहिए एजुकेशन का। फिर लास्ट एम है realisation of truth, goodness and beauty. तो एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जिससे हमें ultimate truth, goodness and beauty का रियलाइजेशन हो जाए। नेक्स्ट टॉपिक है Curriculum of Education. तो जो हमारे एम्स थे एजुकेशन के, उसी के अकॉर्डिंग हमारा करिकुलम भी होना चाहिए। तो करिकुलम को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है इंटेलेक्चुअल एक्टिविटीज़, इसमें इंक्लूड किया गया है mathematics, language, literature, history and science. तो इससे क्या होगा, इससे बच्चे का इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट होगा एंड उसकी रीजनिंग पावर भी स्ट्रांग होगी। फिर सेकंड है मॉरल एक्टिविटीज़, इसमें इंक्लूड किया गया है थियोलॉजी को। थियोलॉजी में हम रिलीजन के बारे में स्टडी करते हैं, ethics for moral values and spiritual topics, तो इससे बच्चे का मॉरल डेवलपमेंट होगा। फिर थर्ड है एस्थेटिक एक्टिविटीज़, इसमें आर्ट एंड म्यूज़िक को इंक्लूड किया गया है। ओवरऑल Idealism के अकॉर्डिंग ऐसा करिकुलम होना चाहिए जिससे बच्चे का फुल डेवलपमेंट हो।
नेक्स्ट टॉपिक है Methods of Teaching. तो Methods of Teaching काफ़ी वीक पॉइंट रहा है Idealism में, क्योंकि आइडियलिस्ट ने कोई भी एक स्पेसिफिक मेथड अडॉप्ट नहीं किया है टीचिंग का। उन्होंने कई सारे मेथड्स बताए हैं क्योंकि वो मानते हैं कि वो क्रिएटर हैं मेथड्स के, यानी कि वो बहुत सारे मेथड्स क्रिएट कर सकते हैं और वो कोई भी एक पर्टिकुलर मेथड के स्लेव नहीं है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से मेथड्स इन्होंने बताए हैं। इंस्ट्रक्शन मेथड दिया है हर्बर्ट ने, कन्वर्सेशन मेथड दिया है प्लेटो ने, लॉजिकल मेथड दिया है हीगल ने, and practice and repetition method दिया है पेस्टॉलजी ने, प्लेवे मेथड है फ्रीबल का, and inductive and deductive method दिया है एरिस्टोटल ने। इसमें एक मेथड मिस हो गया है, क्वेश्चन एंड आंसर मेथड, वो दिया है सोक्रेट्स ने, तो उसको आप मेंशन कर लीजिएगा अपने नोट्स में। नेक्स्ट है Idealism के अकॉर्डिंग डिसिप्लिन कैसा होना चाहिए। तो Idealism बिलीव करता है इनर डिसिप्लिन में, एंड जो फ्रीडम दी जाती है बच्चों को वो भी रेस्ट्रिक्टेड होनी चाहिए। फ्रीडम का मतलब ये नहीं है कि बच्चे के पास हर चीज़ का लाइसेंस है, वो जो मर्जी आया वो कर सकता है। फ्रीडम होनी चाहिए, लेकिन कैसी फ्रीडम? रिस्ट्रिक्टेड होनी चाहिए ताकि बच्चा कोई भी इमोरल काम ना कर पाए। ह्यूमंस के अंदर इंटरनल कंट्रोल होना चाहिए rather than external one like praise and punishment. तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई आपको पनिश करेगा आके तभी आप डिसिप्लिन में आओगे, या फिर कोई आपको प्रेज करेगा बहुत ज़्यादा तब आप डिसिप्लिन में आओगे। ये एम्फेसाइज करता है इम्प्रेशनिस्टिक डिसिप्लिन पे। इम्प्रेशनिस्टिक डिसिप्लिन का मतलब है सेल्फ डिसिप्लिन, ओके। इसीलिए थॉमस एंड लैंग कहते हैं freedom is cry of naturalist while discipline is that of idealist. यानी कि जो प्रकृतिवादी लोग होते हैं, जो नेचुरलिस्ट होते हैं, वो फ्रीडम के लिए रोते हैं, और जो आइडियलिस्ट होते हैं, जो आदर्शवादी लोग होते हैं, वो डिसिप्लिन के लिए रोते हैं। क्योंकि आइडियलिस्ट स्पिरिचुअलिटी अटेन करने की बात करते हैं, एंड स्पिरिचुअलिटी कैसे अटेन होगी? जब डिसिप्लिन होगा। फिर है Idealism में टीचर्स कैसे होने चाहिए। तो टीचर्स को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है Idealism में। वो कहते हैं teachers supreme and important role play करते हैं। टीचर्स हेल्प करते हैं मॉरल एंड स्पिरिचुअल डेवलपमेंट में। आइडियलिस्ट इस बात को मानते हैं कि कोई भी पर्सन फिजिकल सब्जेक्ट्स पढ़ा सकता है, लेकिन एक आइडियल टीचर ही मॉरल एंड स्पिरिचुअल नॉलेज दे सकता है। टीचर पाइवट यानी कि सेंटर ऑफ एजुकेशन प्रोसेस होता है। एंड इंडियन Idealism में टीचर को थ्री गॉड्स यानी कि त्रिदेव के बराबर कंसीडर किया गया है। त्रिदेव का मतलब है ब्रह्मा, विष्णु एंड महेश। तो इन तीनों के इक्वल होता है टीचर।
फ्रीबल की एक बहुत ही प्यारी सी कोट है यहाँ पे, वो कहते हैं teacher is just like a gardener who works in a garden in order to bring about the growth of plants. तो यहाँ पे गार्डन स्कूल है एंड प्लांट्स स्टूडेंट्स हैं। टीचर बिल्कुल एक गार्डनर की तरह काम करता है अपने गार्डन में, ताकि वो अपने स्टूडेंट्स के यानी कि अपने प्लांट्स की ग्रोथ में हेल्प कर सके, उसके स्टूडेंट्स के अंदर जो एबिलिटीज़ हैं उनको बाहर निकाल पाए। लास्ट है Idealism के अकॉर्डिंग स्कूल्स कैसे होने चाहिए। तो Idealism के अकॉर्डिंग स्कूल्स एकमात्र ऐसी जगह है जहाँ पे बच्चों को रेगुलर एंड इफ़ेक्टिव एजुकेशन मिलती है। स्कूल्स में बच्चे प्लीजिंग एंड जॉयफुल एक्टिविटीज़ करते हैं जिनसे उनको बहुत खुशी मिलती है। बच्चे आइडियल टीचर्स के कांटेक्ट में आते हैं जिससे उनको हाई आइडियल्स की एजुकेशन मिलती है, यानी कि उच्च आदर्शों वाली शिक्षा मिलती है। So guys, this is it with the lesson. इस लेसन की पीडीएफ अवेलेबल है Telegram चैनल पे। नेक्स्ट लेसन में हम कवर करेंगे NATURALISM। If you enjoyed this lesson, do smash the like and subscribe button. Thank you very much.